तो जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है रूपेंद्र कुमार शर्मा, आप देख रहे हैं Sharma coaching classes. बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है ये, आर्थिक सर्वेक्षण का पार्ट टू है। पार्ट वन मैंने अपलोड कर दिया है, जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिस्ट में आपको उसको मिल जाएगा। और यहीं पे हमारा नया चैनल चालू हुआ है वी मेक टीचर्स करके, तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे हम बताते हैं कि सेटअप कैसे तैयार किया जाता है यूट्यूब के लिए, ठीक है। तो कहना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए, ठीक है। और पुराने हो चुके हो जो हमको सब्सक्राइब किए हुए हैं तो लाइक ज़रूर कीजिए, ठीक है। और आप हमारे जो सबसे मेन है free Telegram group Sharma coaching classes से ऐड हो जाइए, जहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स और अपडेट हम वहाँ पे देते रहते हैं, ठीक है। आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो। और ये मेरा WhatsApp number है, इस WhatsApp number से मुझे किसी प्रकार की जानकारी के लिए भी व्हाट्सअप कर सकते हो, ठीक है। अगर देखेंगे हमारे CGPSC की कोर्स चल रही है होम कोचिंग की, है ना, होम कोर्स है ये, इसकी फीस है टोटल तीन हज़ार रुपये की, जिसमें पीडीएफ, वीडियो, लाइव क्लासेस और लाइव टेस्ट का सपोर्ट देता है। इस नंबर पे आप कॉल करके इसके बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले सकते हो, क्योंकि अब होम कोचिंग ही चलेगा कुछ दिन के बाद चारों तरफ, ठीक है, कोरोना वायरस फैला हुआ है करके। देखते हैं आज का ये टॉपिक है, टॉपिक आपका है आर्थिक सर्वेक्षण पार्ट टू, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ों को मैंने लिया है जो कि आपके एग्जाम में आ सकता है, अगर आप CGPSC के एग्जाम दे रहे हो या अन्य कोई भी एग्जाम दे रहे हो, ठीक है। देखते हैं इसमें जो पॉइंट आज का हम डिस्कस करेंगे वो है खनिज का। देखो ये आपकी स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। मैं दो मिनट थोड़ा पेन सेट कर लेता हूं ताकि आप लोगों को और अच्छा लगे। पहला क्वेश्चन क्या है कि छत्तीसगढ़ में भारत के खनिज राजस्व का सबसे बड़ा हिस्सा दर्शाता है, तो कौन सा हिस्सा दर्शाता है? तो वो है पांचवें भाग का हिस्सा दर्शाता है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन रिलेट करते हैं छत्तीसगढ़ और भारत को, तो बिल्कुल आपके ये आर्थिक सर्वेक्षण बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, तो इसको अच्छे से करते हुए आप चलेंगे, ठीक है। देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है इसमें कि देश के खनिज भंडार राज्यों में छत्तीसगढ़ का किस स्थान पर है? छत्तीसगढ़ कौन से स्थान पर है खनिज भंडारों में? तो तीसरे स्थान पर है। ये आपको याद रखना होगा कि छत्तीसगढ़ अभी तीसरे स्थान पर है खनिज भंडार में, ठीक है। मे भी चेंजेस आते रहते हैं, पर अभी के लिए तीसरे स्थान पर है, ये आपको सही तरीके से याद रखना पड़ेगा। याद रखना कि ये सब चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, तो बिल्कुल इसको आप अच्छे से करते हुए चलेंगे, ठीक है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, ये आपके ऊपर लग गया अगला क्वेश्चन कि छत्तीसगढ़ में कौन सा खनिज प्रमुख खनिज नहीं है, मतलब वो इंपॉर्टेंट खनिज नहीं है, तो सही आंसर है आपका ग्रेनाइट। वहीं पे कोयला, लौह अयस्क और बॉक्साइट हमारे यहाँ ज़्यादा मात्रा में मिलते हैं और वो हमारे इंपॉर्टेंट खनिज होते हैं, ठीक है। देखते हैं अगला क्वेश्चन बिल्कुल, वर्ष 2017-18 तक देश में कोयले के कुल उत्पादन में छत्तीसगढ़ का हिस्सा कितना प्रतिशत है? बिल्कुल 17-18, याद रखना आर्थिक सर्वेक्षण हमेशा पीछे पूछता है ना कि सामने का पूछता है, तो आपको पिछला अच्छे से याद होना चाहिए। इसका सही आंसर है 21%, ठीक है, 21% is the correct answer. और अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हो तो बिल्कुल लाइक ज़रूर कीजिए, लाइक करने से हमको लगता है कि हमने एक अच्छा वीडियो क्रिएट किया है आपके लिए, ठीक है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, ये है कि वित्तीय वर्ष 17-18 में देश के कुल कोयले भंडार से अधिक कोयला भंडार छत्तीसगढ़ में पाया जाता है। बिल्कुल ये भी अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है। इसका सही आंसर है सत्रह दशमलव नाइन वन परसेंटेज, सत्रह दशमलव नाइन वन परसेंटेज पाया गया है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि हमारे नए चैनल एक जो वी मैक्स टीचर्स करके हमने नया चैनल चालू किया है, अगर आप यूट्यूब में पढ़ाना चाहते हो तो हमारे डिस्क्रिप्शन में उस, उस चैनल का लिंक है, जाइए क्लिक कीजिए और उसको भी ऐसा सपोर्ट दीजिए जो आप हमारे Sharma coaching classes के चैनल को देते हैं, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे कि छत्तीसगढ़ में कोयले का भंडार कितना मिलियन टन है। छत्तीसगढ़ में कोयले का भंडार कितना मिलियन टन है? तो सही आंसर है 54.912 मिलियन टन है भंडार, याद रखना, ठीक है ना। अगला देखेंगे क्वेश्चन आप, बिल्कुल ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना, याद रखना ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे कि देश में संपूर्ण लौह अयस्क संग्रह कर निम्नलिखित में से कौन सा भाग इस राज्य में उपलब्ध है। पूछ रहा है कौन सा भाग उपलब्ध है, तो पांचवा भाग उपलब्ध है, ठीक है। याद रखना आर्थिक सर्वेक्षण is important topic of CGPSC assistant professor और किसी भी CGPSC के लेवल के एग्जाम के, ठीक है। तो इसको अच्छे से कीजिए। इसकी पीडीएफ हम पेड ग्रुप या पेड क्लासेस वालों को भी देते हैं, आप इसको इंडिविजुअल भी खरीद सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अगला देखेंगे कि छत्तीसगढ़ में वर्ष 2017-18 में गौण खनिज का उत्पादन मूल्य कितना था। गौण खनिज का उत्पादन मूल्य कितना था, तो ये आपके सामने डाटा है इक्कीस लाख थ्री एट नाइन लाख रुपए, ठीक है। ये याद रखना, ये बिल्कुल इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, याद रखना इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ये डेटा बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। अगला, अगला आपकी स्क्रीन पर लग गया है कि वर्ष 2017-18 में छत्तीसगढ़ राज्य में कुल खनिज राजस्व में से गौण खनिज का प्रतिशत कितना है। तो बिल्कुल इसका सही आंसर है 5% था उसका, ठीक है। गौण खनिज का प्रतिशत कितना था, 5% था। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन मैंने आपको स्क्रीन पे लगा दिया है, देखेंगे कि क्या है क्वेश्चन कि छत्तीसगढ़ में वर्ष 2017-18 में मुख्य खनिज का उत्पादन का मूल्य कितना था। याद रखना 17-18 की चर्चा हो रही है, इसका इसमें डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, इसको देखना बहुत ज़रूरी होता है। तीसरा इज, ये इज़ द करेक्ट आंसर, है ना, चार लाख एक हज़ार चार सौ बीस, है ना, ये रुपए लाख रुपए में है, ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। अगला आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर 11 कि वर्ष 2017-18 में छत्तीसगढ़ राजस्व में कुल खनिज का राजस्व में मुख्य खनिज का प्रतिशत कितना है। तो is the correct answer is the 95 percentage. कितना है? 95 परसेंटेज, ठीक है। और किसी को इंग्लिश मीडियम में पीडीएफ चाहिए होगा तो वो भी हम प्रोवाइड करा के दे देंगे, ठीक है। अगला देखेंगे आप 12 देखेंगे कि वित्तीय वर्ष 17-18 में छत्तीसगढ़ राज्य के कुल राजस्व में खनिज राजस्व का योगदान कितना है। खनिज राजस्व का योगदान कितना है? Is the correct answer 27 percentage. कितना है? 27 percentage is the correct answer, ठीक है। याद रखना परसेंटेज बेस पे एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ये आप इसको ध्यान पे रखेंगे, ठीक है। अगला डाटा, अगला डाटा को देखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बिल्कुल लाइन पे रहिए, कंप्लीट मैं समझा दूँ। तो ये क्वेश्चन आपका हो गया है, देखेंगे ये, ये क्वेश्चन शायद मैं रिपीट करा दे रहा हूँ एक बार, तो इसको भी देख लीजिए कि छत्तीसगढ़ में कौन सा खनिज प्रमुख रूप से पाया जाता है। उपरोक्त सभी इसका आंसर आएगा, कोयला, लौह अयस्क और बॉक्साइट, ठीक है। ये तीनों खनिज इंपॉर्टेंट है छत्तीसगढ़ में और एग्जाम में आते भी है, ठीक है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, देखेंगे ये क्वेश्चन कि वित्तीय वर्ष 2017-18 में अगस्त 18 तक देश के कुल खनिज भंडार का कितना प्रतिशत भंडार छत्तीसगढ़ राज्य के पास है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही जवाब है 15 परसेंटेज। कितना है? 15 परसेंटेज, ठीक है। अगला देखेंगे आप कि वित्तीय वर्ष 2017-18 में अगस्त 18 तक देश के कुल खनिज उत्पादन का कितना प्रतिशत छत्तीसगढ़ राज्य द्वारा उत्पादित किया जाता है। देखो भंडार अलग है, उत्पादन अलग होता है, इसका सही आंसर है 9.3 परसेंटेज, ठीक है, इंपॉर्टेंट था। अगला आप देखेंगे, अगला वर्ष 2017-18 में छत्तीसगढ़ राज्य में निम्नलिखित में से किस खनिज का सर्वाधिक उत्पादन होता है? किस, किस खनिज का सर्वाधिक उत्पादन होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो है कोयला। कोयला का उत्पादन बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है। अगला देखेंगे आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि वित्तीय वर्ष 17-18 में छत्तीसगढ़ में लिखित खनिज भंडार की उपलब्धता कितनी है? तो कितनी है? याद रखना ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें ऑप्शन वाइज दिया हुआ है ना, नीचे इसके चार ऑप्शन दिए हुए हैं, हल्का जूम आउट करना पड़ेगा। तो ये इसके ऑप्शंस है, इसके ऑप्शन के हिसाब से इसका सही आंसर मैं बता दे रहा हूँ, वो होगा डी, है ना। इसका सही आंसर मैं आपको करा दे रहा हूँ, वो होगा डी वन फोर थ्री टू, है ना, वन फोर थ्री टू, है ना। याद रखना वन मतलब कोयला, फोर मतलब चूना पत्थर, थ्री मतलब लौह अयस्क और टू मतलब डोलोमाइट, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं, इसको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ये भी इंपॉर्टेंट है कि इस राज्य में निम्नलिखित में से किस खनिज का सबसे अधिक भंडार उपलब्ध है? किस खनिज का सबसे अधिक भंडार उपलब्ध है? सबको पता है इसका आंसर वो है कोयला, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे आप लोग कि छत्तीसगढ़ में किस मुख्य खनिज की रॉयल्टी दर टन अधिक है? रॉयल्टी दर टन अधिक है, तो सही आंसर है आपका लौह अयस्क, ठीक है, सही आंसर आपका लौह अयस्क। अगला आप देखेंगे कि 2012 के अनुसार तीन अयस्क के भंडार की दृष्टि से छत्तीसगढ़ का क्या योगदान है, कितना योगदान है? लगभग 35% का हमारा योगदान है, लगभग 2012 के अनुसार तीन अयस्क के भंडार की दृष्टि से, ठीक है। याद रखना ये सब क्वेश्चन प्रीवियस ज़्यादा पूछे जाते हैं, ना कि करंट के साथ पूछे जाते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण को टोटल लिया जाता है पाँच छः सात सालों का, तो इसको आप बिल्कुल हमेशा ध्यान में रखते हुए करते हुए चलेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन मैं लगा दे रहा हूँ आपके स्क्रीन पे, देखिए क्वेश्चन आ गया। 2012 के अनुसार हीरा के भंडार की दृष्टि से देश में छत्तीसगढ़ का योगदान कितना है? हीरा, हीरा डायमंड, तो वो है लगभग 4.07, ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अगला आप देखेंगे, अच्छा ये यहीं तक था, यहीं तक हमने क्वेश्चन लिए थे, 21 तक हमने क्वेश्चन लिए थे जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। ये कहना चाहूँगा अगर चैनल में नया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और बिल्कुल अगर आप हमारे CGPSC बैच से ऐड होना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल करके हमसे बात कर सकते हैं और किसी प्रकार की जानकारी को ले सकते हैं। अब सारी कोर्सेज ऑनलाइन ही होगी, तो इस ऑनलाइन चैनल में ज्वाइन करने के लिए धन्यवाद। Thank you, bye.